Doubtnut पर होगा अब आपके सारे physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो एवरीवन, सो आज हम लोग ये डिस्कस करेंगे इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में दिया गया है कि हमारे रिसीवर की हाइट है, जो कि यहाँ इस केस में रिसीवर TV tower है, उसकी हाइट है 60 मीटर्स, और हमको निकालना क्या है मैक्सिमम डिस्टेंस कि वो रिसीवर कितनी दूर तक अपने सिग्नल्स सिग्नल्स दे सकता है, और उसका एरिया भी, मतलब कितनी दूर कितनी दूर तक उसका एरिया जो मीटर स्क्वायर में होगा वो निकालना है हमको। तो हम लोग निकालेंगे कैसे इसको। इसका बेसिक फार्मूला जो होता है वो हमको पता है कि जो बेसिक फार्मूला होता है D M is equals to under root two R R यहाँ पे स्मॉल are जो है रेडियस ऑफ अर्थ है, जो कि हमको दिया गया है six point four into ten to the power six metres into H T plus under root two R H R. अब यहाँ पे एच टी क्या है, हाइट ऑफ ट्रांसमीटर। अगर मान के चले कि ये जो सर्कल है एक अर्थ है, और मेरा जो ट्रांसमिटिंग टावर है जो कि TV tower है वो यहाँ पर है, तो ये ट्रांसमिट करेगा कुछ सिग्नल इस तरीके से इधर को, इधर को, इधर को, इधर को, ऐसे पूरी तरफ करेगा। तो जब तक मुझे यहाँ पे रिसीवर की जो हाइट है वो दी नहीं गई है, तो मैं अज्यूम करूँगा कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है वो आराम से ज़मीन पे खड़ा हुआ है, मान लीजिए ये है कोई ऑब्जेक्ट, तो ये डिस्टेंस मेरे को निकालनी है। तो ये डिस्टेंस क्या होती है, D M, D M. So what in this formula, in this formula what is dm? Dm is the distance between the transmitter and the receiver. So dm is the distance between transmitter and receiver. और यहाँ पे HT है, जैसे पहले से ही बताया था, HT यहाँ पर हाइट ऑफ ट्रांसमीटर है। इस केस में हाइट ऑफ ट्रांसमीटर दिया कितना है, 60 मीटर्स, मतलब मेरा जो हाइट ऑफ ट्रांसमीटर है वो है 60 मीटर्स। इसको हम HT से डिनोट कर रहे हैं। और यहाँ पे एच आर क्या है, एच आर है हमारा हाइट ऑफ रिसीवर। कुछ केसेस में ऐसा होता है, कुछ क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि मतलब मुझे एक टावर से दूसरे टावर पे सिग्नल भेजना है, तो मेरा क्या होगा, हाइट ऑफ रिसीवर भी होगा, हाइट ऑफ ट्रांसमीटर भी होगा। तो पर इस केस में क्या है, मेरा जो ऑब्जेक्ट है वो ज़मीन पे खड़ा है, तो मतलब इसके डिस्टेंस हाइट कितनी है, ज़ीरो। पर कुछ केसेस में ऐसा होता है कि रिसीवर, क्योंकि दोनों एंटीना है तो कुछ एक्स डिस्टेंस पे तो होंगे ही, तो क्या होता है, तो उसमें हमको रिसीवर की जो हाइट है वो भी हमको लेनी पड़ती है। तो इसीलिए इस केस में तो ज़ीरो है, पर अगर अलग केसों में अलग अलग ये वेरी करता है, मतलब मेरा रिसीवर की हाइट भी मैटर करती है कि मेरा जो रेंज है TV tower का वो कितना दूर तक जाएगा। सो हम डायरेक्ट फार्मूला अगर हम वैल्यू रखते हैं, डी एम है हमारा distance between the transmitter and receiver, तो हमें मैक्सिमम निकालनी है, तो ये हो जाएगी अंडर रूट टू आर। हमें पता है कि हमारा अर्थ का रेडियस है जो कि यहाँ पे दिया हुआ है six point four into ten to the power six metre, और यहाँ पे हमें ये पता है कि हाइट ऑफ टावर 60 मीटर, और दूसरा हमें दिया गया है under root two R six point four into ten to the power six metres है, वही बेसिक। और यहाँ पे एच आर क्या है, हाइट ऑफ, क्योंकि बंदा जो ऑब्जेक्ट है उसकी हाइट में ले ही नहीं रहा हूँ तो ये यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ज़ीरो मीटर्स। सो तो ये तो ये वाला पार्ट तो आपका ज़ीरो हो गया, ये वाला पार्ट सबकी वैल्यू आ जाएगी। Metre into metre into metre, metre square, under root में है तो ये मीटर ही आ गया, यूनिट इंपॉर्टेंट होती है, मीटर में आ गया। और ये आ गया अंडर रूट सेवन सिक्सटी एट जो कि कैलकुलेट करने पे आ रहा है twenty seven point seven one two into ten to the power three. Ten, ये टेन की पावर सिक्स को one by two under root करेंगे, टेन की पावर थ्री आएगा। इसको किलोमीटर्स में लिख सकते हैं, अप्रॉक्स हो जाएगा twenty seven point seven kilometres. So ये आ गया हमारा कि जो टावर है वो कितने मैक्सिमम डिस्टेंस तक अपने सिग्नल्स दे सकता है, मतलब छोड़ सकता है। सेकंड पार्ट है हमारा एरिया। तो मैंने पहले ही बताया था कि जो हमारा टावर है वो एक सर्कुलर रिंग बनाएगा, मतलब अपने एक सर्कुलर भेजेगा, रिसीव ट्रांसमिट करेगा। तो उसको ट्रांसमिट कैसा होगा वो हम लिख सकते हैं बी पार्ट अगर हम कहें इसको, तो ये हम लिख सकते हैं कि सर्कुलर में है तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. पर हमको मैक्सिमम निकालना है, मैक्सिमम निकालना है। अब हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो भी खड़ा हुआ है ज़मीन पे, तो हमको ये जो हाइट है इसको भी मेंशन करना पड़ेगा, जो 60 मीटर हाइट है, क्योंकि हमारे ये, ये अगर मैं ये नहीं करता हूँ, मतलब 60 मीटर नहीं लेके चलता, तो मैं कहाँ निकाल रहा हूँ मैक्सिमम, इस हाइट पे, कुछ इस हाइट पे, मतलब ऐसे कुछ हाइट पे 60 मीटर्स अर्थ से 60 मीटर्स की डिस्टेंस, तो हमको ये भी लेके चलना पड़ेगा। मैक्सिमम है तो अगर मैं सिर्फ सर्कमफेरेंस सर्कमफेरेंस निकाल दूँ तो मैक्सिमम में आ जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा two pi R H. H क्या है हमारा, ये जो डिस्टेंस है जिसकी वजह से हमारा एरर आ सकता है वो, मतलब क्योंकि लास्ट में हमारा जो रिसीवर है वो तो ज़मीन पे ही खड़ा है, ये यहाँ पे लेके चल रहे हैं। सो ये हो जाएगा टू इंटू पाई की वैल्यू हमें पता है three point one four R हमें पता है क्या है, जो अर्थ का रेडियस है six point four into ten to the power six metres, और ये हो जाएगा हाइट सिक्सटी मीटर्स। सो तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा two four one one kilometre square. So ये हमारा आ गया मैक्सिमम एरिया।